Welcome friend, एक बार फिर स्वागत है आपका Study Heights पर। मैं हूं के तोमर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू के Assignment Status के बारे में कि अगर आपने इग्नू में जब भी, चाहे जून सेशन हो या दिसंबर सेशन के एग्ज़ाम से पहले अपने अगर असाइनमेंट सबमिट किए हैं, चाहे वो ऑफलाइन सबमिट किए हों या ऑनलाइन सबमिट किए हों, तो उसका आपको स्टेटस कैसे चेक करना है। क्योंकि स्टूडेंट्स अपने असाइनमेंट तो सबमिट कर देते हैं, बट उन्हें ये नहीं पता होता कि किस तरह से उनके असाइनमेंट का स्टेटस उन्हें पता चलेगा कि क्या उनके असाइनमेंट सबमिट हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो वो सभी डिटेल जानने के लिए इस वीडियो में मैं आपको complete detail step to step बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो Assignment Status check करने के लिए आप यहाँ पर हमारी वेबसाइट studentadda dot O R G dot in पर जाएँ। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके भी आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। आप देख रहे होंगे आपके सामने स्टूडेंट अड्डा की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे आपको यहाँ पर सबसे ऊपर ही यहाँ पर मिलता है न्यू असाइनमेंट का एक ऑप्शन। ये न्यू असाइनमेंट का ऑप्शन जो आपको यहाँ पर मिल रहा है, ये एक ड्रॉप डाउन मेन्यू है। जैसे ही आप इस पर आएंगे, नीचे आपको यहाँ पर Assignment Status का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे, जो कि आपके Assignment Status check करने के लिए पेज है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना 10 नंबर का एनरोलमेंट नंबर डालना होगा। हो सकता है आपका एनरोलमेंट नंबर 9 नंबर का भी हो, तो मैक्सिमम 10 डिजिट तक का एनरोलमेंट नंबर यहाँ पर फिल हो सकता है, तो वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो यहाँ पर मैंने एनरोलमेंट नंबर फिल कर दिया है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन आता है यहाँ पर एंटर प्रोग्राम कोड, यानी जो भी आप कोर्स इग्नू से कर रहे हैं उस प्रोग्राम को आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट के ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन मेन्यू ओपन होता है। इसमें आपको सभी इग्नू के कोर्सेज मिल जाएंगे, जो भी IGNOU courses प्रोवाइड कराता है। आपको देखना होगा कि आपका कौन सा कोर्स है जो आपको सिलेक्ट करना है। हो सकता है अभी आपको ये ड्रॉप डाउन मेन्यू दिखाई ना दे रहा हो, ये मुझे दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर रखी है, जिसकी वजह से ये ड्रॉप डाउन मेन्यू आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा। बट अगर आप इसे क्लिक करेंगे तो आपको ये दिखाई देगा क्योंकि आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन नहीं की होगी। यहाँ पर मैं अपना प्रोग्राम कोड सिलेक्ट करता हूँ, जो भी मेरा प्रोग्राम कोड है। ये एनरोलमेंट नंबर मेरा बीए प्रोग्राम का है, तो यहाँ पर मैं बीए सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलता है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके असाइनमेंट, Practical, प्रोजेक्ट मार्क्स, इन सभी का स्टेटस शो हो जाएगा। यानी कि अगर आपने Practical भी दिए हैं या प्रोजेक्ट दिए हैं या असाइनमेंट सबमिट किए हैं, उन सभी का स्टेटस आपको इसी तरीके से चेक करना होगा। यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले एनरोलमेंट नंबर दे रखा है, आप ये वेरीफाई करें कि एनरोलमेंट नंबर आपका ही है। उसके बाद यहाँ पर प्रोग्राम कोड है, यहाँ पर बीए लिखा गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर असाइनमेंट्स की पूरी लिस्ट दी गई है, जितने भी असाइनमेंट इन्होंने सबमिट किए हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे असाइनमेंट्स इन्होंने सबमिट किए हुए हैं, जो कि ये 2019 से Assignment सबमिट करते हुए आ रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पर लेटेस्ट Assignment सबमिशन देखेंगे तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर इन्होंने 2021 में इनका एक Assignment रिसीव हुआ है जो कि है B E G E one zero one का सब्जेक्ट है। ये दिसंबर 2020 एग्ज़ाम के लिए इन्होंने Assignment सबमिट किया था और इसका जो स्टेटस है वो है रिसीव्ड एंड इन प्रोसेस। इसका मतलब है कि आपका Assignment आपके स्टडी सेंटर पर पहुंच चुका है और उसको चेक किया जा रहा है और उसके मार्क्स भी आपके जल्दी ही आपके ग्रेड कार्ड में ऐड कर दिए जाएंगे। और यहाँ पर जो डेट है यहाँ पर रिसीव होने की वो 15 जुलाई 2021 है, यानी कि लास्ट मंथ में ये Assignment इग्नू ने रिसीव कर लिया है। और हो सकता है कि बाकी इन्होंने जो Assignment अभी सबमिट किए हैं वो अभी इग्नू ने रिसीव ना किए हों या फिर उनका स्टेटस अभी अपडेट ना किया हो, जिस वजह से यहाँ पर इस लिस्ट में वो बाकी सब्जेक्ट शो नहीं हो रहे हैं। तो अगर इन केस अगर आपका कोई सब्जेक्ट शो नहीं होता है, अगर आपने चार सब्जेक्ट के असाइनमेंट्स दिए थे उसमें से दो सब्जेक्ट शो हो रहे हैं और दो नहीं होते हैं, तो उसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, आपके दो सब्जेक्ट्स के मार्क्स भी जल्दी ही अपडेट कर दिए जाएंगे। क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं इन्होंने दिसंबर 2020 सेशन के लिए अपने Assignment सबमिट किए थे और अब जून 2021 सेशन चल रहा है और अब जुलाई में जाके इनके असाइनमेंट्स अपडेट हुए हैं। तो इस प्रोसीजर में काफ़ी टाइम लग जाता है, काफ़ी बार ये काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाता है और काफ़ी बार ऐसा होता है कि Assignment Status अपडेट होने में दो से तीन महीने का टाइम भी लग जाता है। तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपके असाइनमेंट्स मार्क्स अपडेट हो जाएंगे। इन केस मैक्सिमम थ्री मंथ्स में भी अगर आपका असाइनमेंट्स अपडेट नहीं होते हैं या उसके स्टेटस अपडेट नहीं होता है, then आप अपने स्टडी सेंटर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको जो Assignment सबमिशन की स्लिप मिलती है उसको ले जाकर आप अपने स्टडी सेंटर पे जाएं, वहां जाकर आप पता करें कि आपके असाइनमेंट्स अब तक अपडेट क्यों नहीं किए गए हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको आपके स्टडी सेंटर से मिलेगी। इन केस अगर आपका स्टडी सेंटर रेस्पॉन्स नहीं करता है तो आप उस केस में अपने रीजनल सेंटर पर जा सकते हैं, जो भी रीजनल सेंटर आपको इग्नू की तरफ से अलॉट किया गया है। सो आप देख रहे होंगे यहाँ पर बाकी सभी सब्जेक्ट्स के Assignment Status अपडेट कर दिए गए हैं। तो अगर आपने अभी जून 2021 के लिए अपने असाइनमेंट्स सबमिट किए हैं तो उनका स्टेटस भी कुछ इस तरह से ही अपडेट होगा और आपको इसी तरह से तरीके से उसे चेक करना होगा। बट अभी बहुत ही कम स्टूडेंट्स हैं जिनके Assignment Status अपडेट हो रहे हैं, क्योंकि अभी तक Assignment Status की डेट अभी कुछ दिन पहले ही ओवर हुई है, तो अभी अपडेट होने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा। जल्दी ही आपको सभी Assignment के स्टेटस लिस्ट में शो होने लगेंगे। सो उम्मीद करता हूं कि आपको प्रॉपरली आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आपको अपने Assignment का स्टेटस चेक करना है और किसी भी सब्जेक्ट्स के लिए, किसी भी Practical के लिए आप इसी तरीके से अपना Assignment Status चेक करेंगे। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And thank you so much for watching.